एक ऐसे शख्स हैं जिनका नाम है तौकीर रजा खान। आप इत्तेहाद मिल्लत काउंसिल के अध्यक्ष हैं। आपका नाम भी आया भड़काऊ भाषण देने में। मैं उनका स्वागत करना चाहता हूं। तौकीर साहब, आप पर आरोप है कि आपने भड़काऊ भाषण दिया है। इस पर सबसे पहली बात आप क्या कहेंगे, क्योंकि बीजेपी का दावा है कि आपके भाषण में हिंदू को हिंदुस्तान से भगाने की बात की गई है, ये कैसे एक्सेप्टेबल है?
<laughs> देखिए, अब इस बयान पे मेरा कुछ बोलना कतई नामुनासिब है। मैं आपसे ये चाहूँगा कि मैंने जो कुछ भी बोला है उसकी रिकॉर्डिंग मौजूद है, अगर आप उसको सुन लें किस संदर्भ में मैंने क्या कहा है, अगर एक बार उसको सुन लेंगे, आप नहीं बल्कि हिंदुस्तान का कोई कट्टर से कट्टर मुस्लिम विरोधी भी अगर मेरी बात सुन लेगा तो वो मेरी बात की तायीद करेगा, मेरी बात की मुखालफत नहीं कर सकता। मैंने पावर की तो बात ही नहीं की, मैंने ये कहा कि वो वो, वो हेट स्पीच वाले लोग, वो जो, वो जो भड़का रहे थे अपने नौजवानों को तलवार बांटकर और ये कह रहे थे कि 20 लाख मुसलमानों का कत्ल करना है, अपने नौजवानों को गोडसे बनाने की तरबियत जो लोग दे रहे थे, मैंने उनके लिए कहा था कि अगर हमारे नौजवान आपके इन तमाम चीज़ों से नाराज हो गए और हमारे कंट्रोल से बाहर हो गए तो हमें अंदेशा है कि देश में गृह युद्ध हो जाएगा और हम किसी भी हालत में अपने देश में गृह युद्ध नहीं होना देना चाहते, क्योंकि हम अपने देश से, अपने प्रदेश से प्यार करते हैं।
नहीं, एक तो सबसे पहली बात ये गृह युद्ध वाली बात, ऐसी बात ही क्यों करना। दूसरी चीज, आप कहते हैं कि हिंदू हिंदुस्तान में नहीं रह पाएगा, ये बात, ये आरोप आप पर लगाया। आपका वो भाषण की स्पीच आपने देखी होगी, उसको उसको प्रसारित भी किया जा रहा है। ये भड़काऊ भाषण नहीं है क्या? अगर ये नहीं है तो फिर क्या है?
नहीं, हिंदू नहीं, मैं, मैंने उन लोगों के लिए कहा था कि अगर हमारे नौजवान आपा खो देंगे, हमारे कंट्रोल से बाहर हो जाएंगे, तो उन लोगों को जिन्होंने ये हेट स्पीच दी थी और उन लोगों को यकीनन हिंदुस्तान में जगह नहीं मिली, उन लोगों का ठिकाना जेल ही होना चाहिए। और अभी दो गए हैं, बाकी लोगों को भी जेल जाना चाहिए। उस धर्म संसद में मैं ये समझता हूं कि सारे के सारे साधुओं के रूप में असल में राक्षस थे। एक ही साधु था जो उस उस धर्म संसद का बहिष्कार करके वॉकआउट करके बाहर गया था। मैं उनका सम्मान करता हूं और उन तमाम हिंदू लोगों का, उन डीजीपीस का, उन सेना प्रमुखों का आदर करता हूं और उनका स्वागत करता हूं जिन्होंने उसका विरोध किया था, लेकिन उन तमाम लोगों की बात सरकार ने नहीं सुनी, उन लोग के, के खिलाफ न मुकदमा कायम किया न गिरफ्तार किया। मजबूर होकर मुझे अपने बीस हजार नौजवानों को बुलाना पड़ा कि मैं कोरोना पीरियड चल रहा है, मैं बीस लाख एक बार में नहीं दे सकता, अगर मेरे खून से, मेरे नौजवानों के खून से आपकी प्यास बुझती है तो हम लोग मरने को तैयार हैं। मैंने अपने बीस हजार नौजवान फील्ड में जमा किए और मैंने दावत दी कि आइए हमें कत्ल कीजिए, चाहे अपनी पुलिस से करवाइए या अपने आतंकवादी गुंडों से करवाइए, हमारा नौजवान आपका हाथ भी नहीं पकड़ेगा। हम इतने अमन का पैगाम दे रहे थे कि हम अपनी जान देने को तैयार हो गए अपने देश में शांति बनाए रखने के लिए।
नहीं तो
इसके बावजूद अगर कहा जाता है कि मैं हेट स्पीच दे रहा हूं, भड़काऊ भाषण कर रहा हूं, मैं अपने नौजवानों को अपने कंट्रोल में रखता हूं, ये मेरे अंदर ताकत है। मैं अपने नौजवानों को गांधीवादी बना सकता हूं, गोडसेवादी नहीं बना सकता।
नहीं, ये देखिए ऐसा है तौकीर साहब, अगर आप भड़काऊ भाषण नहीं होने की बात करते हैं तो फिर आपने भी तो एक तरीके की हेट स्पीच ही दी है कि हमारे युवा कंट्रोल से बाहर हो जाएंगे तो ऐसा हो जाएगा। ये बोलने की क्या जरूरत है?
नहीं, नहीं देखिए थो, थोड़ा सा इसमें ये, ये समझिए कि रोजाना का ये तमाशा इन लोगों ने बनाया हुआ है। कभी कुरान की बेहुरमती करते हैं, चौराहों पे कुरान को जलाया जाता है, कभी रसूल आजम की शान में गुस्ताखी करते हैं, कभी अपने नौजवानों को भड़काते हैं कि मुसलमानों की लड़कियां भगा के ले आओ, उन्हें बहकाओ, उन्हें वरगलाओ, उनसे शादी करो, एक एक लाख रुपया इनाम दिया जाएगा। कभी कहते हैं कि बीस लाख मुसलमानों का कत्ल कर दो। ये सब नौजवान कब तक सुनेगा, कब तक बर्दाश्त करेगा? आज हमने कंट्रोल में रखा हुआ है, कल अगर हमारे कंट्रोल से बाहर हो गए तो ये बताइए कि फिर देश की क्या सूरत हाल होगी। मैंने कहा हम लड़ सकते हैं, लड़ाई हमारे खून में है, लेकिन हम तुमसे नहीं लड़ना चाहते। अगर तुम्हें लड़ने का शौक है तो हमारे साथ चलो, हम चाइना के बॉर्डर पे चल के लड़ने के लिए तैयार हैं, हम कैलाश मानसरोवर चीन से आजाद कराने के लिए तैयार हैं जो भारतीय जनता पार्टी नहीं करा सकी। हम देश का नक्शा बदल सकते हैं, हमारे साथ पाकिस्तान के बॉर्डर पे चलो, हमारे अंदर इतनी शक्ति भी है और इतनी हिम्मत भी है कि हम पाकिस्तान को वापस अपने हिंदुस्तान में मिला सकते हैं, देश का नक्शा बदल सकते हैं।
देखिए ऐसा है तौकीर साहब, ये ये सब बात अभी सुनने में जरूर अच्छी लगती है, लेकिन इससे पहले भी आप पर कई बार आरोप लगे हैं भड़काऊ भाषण देने के और कुछ ऐसी बात बोलने की जो कि नहीं बोलनी चाहिए। मसलन बहुत सारे ऐसे मामले हैं जिसमें जो लोग आतंकवादी गतिविधियों में लिप्त हैं उनके लिए भी तो हमदर्दी वाली बातें आपने बोली हैं। लेकिन कू ऐप पर दर्शक निशिथा आ, लिख रही हैं कि कांग्रेस भी बीजेपी की तरह वोटों के ध्रुवीकरण में दिलचस्पी लेने लगी है क्या? दर्शक सलमान सिद्दीकी लिखते हैं कि शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार को किनारे करके नफरत के नैरेटिव गढ़े जा रहे हैं, अब मतदाता पर निर्भर करता है कि उसे क्या पसंद है। तौकीर जी, आपसे सीधा सवाल यही है कि अगर ध्रुवीकरण हो रहा है तो क्या आपको नहीं लगता है कि आप भी ध्रुवीकरण करण जो है उसको, पोलराइजेशन को बढ़ाने का काम कर रहे हैं? कि क्या आप क्रोध भड़काने का काम नहीं कर रहे हैं ये बोल करके कि भाई देखो हमने हमने रोक रखा है, हमारे लोग में भी क्रोध है पर हमने रोका हुआ है, बेकाबू हो गए तो?
नहीं संकेत जी, क्रोध तो है, क्रोध तो है। अगर क्रोध ना होता तो उस क्रोध की वजह से हमने लड़ने की बात नहीं की, बल्कि हमने अपने क्रोध को और अपने नौजवानों के क्रोध को शांत करने के लिए हमने कहा कि हम अपनी जान देंगे। हम सर पे कफन बांध के आए, हमारे नौजवान सर पे कफन बांध के आए कि अगर तुम्हारे देश में शांति, अगर तुम्हारे खून की प्यास हमारे खून से बुझ सकती है तो अपने देश के अमन और शांति के लिए हम अपना खून तुम्हें देने के लिए तैयार हैं। अब अब ये मैं एकता का, भाईचारे का पैगाम दे रहा हूं या हेट फैला रहा हूं, ये फैसला देश की जनता ने करना चाहिए। मैं हिंदू और मुसलमान, मैं तो पूरे दावे के साथ कहता हूं कि जो हिंदू को मुसलमान से अलग करने की बात करता है वो हिंदुओं का और हिंदुस्तान का दुश्मन है, और जो मुसलमान इस किस्म की गुफ्तगू करता है, हिंदुओं से अलग रहने की बात करता है, वो मुसलमानों का सबसे बड़ा दुश्मन है।
Tauqeer Raza Khan, आपका बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
जी, बहुत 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 धन्यवाद।